Hello Dosto, आप सब लोगों का हमारे YouTube channel technicalhelpvideos में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप HDFC bank में अपना ऑनलाइन अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में HDFC bank में ऑनलाइन बैंक अकाउंट आपको ओपन करके दिखाऊंगा और आप भी ऐसे ही अपना बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को जरूर लाइक ज़रूर कर दें। दोस्तों आपको करना क्या है, आप अपने ब्राउज़र में जाएंगे, ब्राउज़र में जाके आप टाइप करेंगे दोस्तों HDFC bank online account opening, आप ये टाइप करके सर्च कर देंगे। फिर आपको दोस्तों सबसे ऊपर एक वेबसाइट मिलेगी, आप ये इस वाली वेबसाइट को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे ओपन करने के बाद दोस्तों मैं अभी दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ओपन इंस्टेंटली, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे दोस्तों तो आपके सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पे क्या इंटरफेस आएगा वो मैं अभी दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर आप अपना कंप्लीट मोबाइल नंबर आप यहाँ पे डाल देंगे दोस्तों, जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे नीचे ये कैप्चा कोड डालेंगे, जो आपकी स्क्रीन पर शो होगा वो कैप्चा कोड आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे आई ऑथोराइज पर यहाँ पे क्लिक कर देंगे, फिर आप प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। जब आप प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे तो आपके नंबर पर एक सिक्स डिजिट की ओटीपी सेंड की जाएगी, जो ओटीपी आपके नंबर पर रिसीव हो जाएगी वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालनी है। ये ओटीपी डालने के बाद आप प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे केवाईसी डॉक्यूमेंट एक सिलेक्ट करना है। आप यहाँ पे आधार कार्ड या पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आधार कार्ड यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आप यहाँ पे इसे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, इसे यहाँ पे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे I agree पर आप क्लिक कर देंगे, इस पर आप इसे एग्री कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, जो आपका आधार कार्ड नंबर होगा वो आप यहाँ पे डाल देंगे। फिर आप आधार नंबर डालने के बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। फिर आपसे दोस्तों ये ऑप्शन यहाँ पे आएगा आधार ओटीपी ऑथेंटिकेशन, आप इस पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको करना क्या है, यहाँ पे रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन कोड पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड की जाएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल देनी है। ओटीपी मेरे नंबर पे आ चुकी है, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। आप भी यहाँ पे ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे आप आई कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे।
फिर थोड़ा आप वेट करेंगे। अभी ये वेरीफाई हो रहा है दोस्तों, हम थोड़ा वेट करते हैं। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ से अकाउंट अपना सेलेक्ट करेंगे, आपको कैसा अकाउंट आप खोलना चाहते हैं, किस टाइप का, सेविंग अकाउंट है, कॉर्पोरेट सैलरी अकाउंट है, करंट अकाउंट फॉर इंडिविजुअल। तो यहाँ पे मुझे सेविंग अकाउंट ओपन करना है तो हम सेविंग अकाउंट ओपन कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है अकाउंट वेरिएंट, आपको किस तरह का अकाउंट चाहिए, regular saving account, saving max account, senior citizen account, women saving account. दोस्तों यहाँ पे आपको काफ़ी तरह मिल जाता है, basic saving bank deposit account. तो यहाँ पे दोस्तों हम basic saving bank deposit account open कर लेते हैं। उसके बाद हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। फिर यहाँ पे दोस्तों हमारी ये स्टेट यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ गई है, सिटी हमारी यहाँ पे आ चुकी है। अब हम यहाँ पे ब्रांच नेम डालेंगे दोस्तों। दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है, आप अपनी सिटी का नेम यहाँ पे डाल देंगे। जैसे कि ब्रांच नेम में सिटी का नेम आप यहाँ पे डाल देंगे या डिस्ट्रिक्ट नेम। इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। Click your selfie from camera option. दोस्तों ये अभी यहाँ पे हमें एक सेल्फी लेने के लिए बोला है, हम यहाँ पे एक सेल्फी लेते हैं दोस्तों। हम यहाँ से अपलोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम दोस्तों ब्राउज टू सिलेक्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करते हैं। हम अपने ब्राउज में से फ़ोटो ले लेंगे अपनी दोस्तों। जैसे कि हमारा ब्राउज यहाँ पे ओपन हो गया है। इसके बाद हम जहाँ पे हमने अपनी फ़ोटो डाल रखी होगी दोस्तों, हम फ़ोटो वहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं अभी यहाँ से अपनी फ़ोटो ले लेता हूँ, इसे ओपन करेंगे दोस्तों। हम यहाँ से हम अपनी एक फ़ोटो सेलेक्ट करेंगे, ये वाली फ़ोटो हम यहाँ से ले लेंगे। इसके बाद दोस्तों हम अपलोड पर क्लिक कर देंगे। इमेज अपलोडेड यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, इमेज हमारी अपलोड हो चुकी है। यहाँ पे हमारा नेम आ चुका है दोस्तों। ईमेल आईडी हम यहाँ से इसमें फिल कर देंगे, अपनी ईमेल आईडी हम यहाँ पे डाल देंगे। ईमेल आईडी डालने के बाद दोस्तों डेट ऑफ बर्थ हम अपनी चेक कर लेंगे, आ चुकी है। यहाँ पे हम अपना मैरिटल स्टेटस देंगे, मैरिड है तो मैरिड कर देंगे, अदर कर देंगे, अनमैरिड है तो अनमैरिड कर देंगे। यहाँ पे हम अपना फादर नेम डालेंगे, जो आपका डॉक्यूमेंट में नेम होगा फादर का, वो नेम आप यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे मदर मेडन्स नेम डालेंगे, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना इसे आप छोड़ देंगे। नेशनैलिटी आपकी यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगी। अप्लाई ईमेल स्टेटमेंट यहाँ पे आप इसे ऑन कर इनेबल कर देंगे। Yes I wish to declare the nominee, इसे इनेबल कर देंगे। Register my account for third party transfer in net banking या मोबाइल बैंकिंग, इसके लिए आप इनेबल कर देंगे। यहाँ पे आप अपना पैन नंबर डालेंगे, यानी कि जो आपका पैन कार्ड का नंबर है वो आप यहाँ पे डाल देंगे। ये मैंने अपना पैन कार्ड नंबर डाल दिया है दोस्तों। अब आपको यहाँ पे एक अपलोड पैन कार्ड यहाँ पे अपलोड करना है। आप इसे अपने ब्राउज़र में से चूज़ कर लेंगे। जो आपका पैन कार्ड है दोस्तों, यहाँ से मैं अभी दिखा देता हूँ, उसे सिलेक्ट करेंगे आप।
ये जैसे कि मेरा यहाँ पे पैन कार्ड है, ये मेरा यहाँ पे आ चुका है। मैं इसे यहाँ पे अपलोड पर क्लिक कर देता हूँ तो ये हमारा यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। ये देखिए आईडी प्रूफ अपलोडेड हमारी हो चुकी है। उसके बाद हम प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों मदर मेडन्स नेम है, ये ये डालना होगा हमें। यहाँ पे हम अपना मदर नेम डाल देंगे दोस्तों, आप भी यहाँ पे अपना मदर नेम डाल देंगे, ये कंपलसरी है। इसे डालने के बाद हम प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। अभी थोड़ा वेट कर लेते हैं। अभी ये लोडिंग हो रहा है दोस्तों, वेट करते हैं हम इसका। ये आ गया हमारा यहाँ पे दोस्तों, अभी पेज हमारे सामने आ गया एड्रेस डिटेल का। अब हमें यहाँ पे करना क्या है, रेजिडेंस टाइप डालेंगे हम यहाँ पे। जो भी आपका है आउन है तो आउन, रेंट है तो रेंट ही डाल देंगे। हमारा आउन है यहाँ पे तो हम इसलिए आउन हमने डाल दिया है। रेजिडेंसी स्टेटस आप डालेंगे यहाँ पे। ये तो हमारा हाइड हो गया है आउन सेलेक्ट करने पे, तो इसलिए ये नहीं डालना है हमें। अब हम नीचे आ जाएंगे। एड्रेस एज़ पर आधार हमारा ये आ गया है दोस्तों, ये हमारा आधार कार्ड से एड्रेस ले लिया गया है। अगर हम यहाँ पे और कुछ लैंडमार्क डालना चाहते हैं तो हम यहाँ पे लैंडमार्क लैंडमार्क यहाँ पे डाल देंगे। जैसे कि हमारा नियर बाय है ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, ये हमारा यहाँ पे लैंडमार्क है दोस्तों, ये हमने डाल दिया है। इसके बाद हम this address is my permanent address है, हम यहाँ पे परमानेंट डाल इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों ये हमें रिक्वायर्ड फील्ड बोला है, रोड नंबर या नेम। दोस्तों हम यहाँ पे हमें रोड नंबर या नेम डालना है, जैसे कि मैं यहाँ पे नेम डाल देता हूँ। ये हमने यहाँ पे नेम डाल दिया। इसके बाद हम यहाँ परमानेंट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हमने परमानेंट सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद दोस्तों हम नीचे आएंगे, यहाँ पे हम डालेंगे मेलिंग एड्रेस। जो आपका मेलिंग एड्रेस होगा दोस्तों, यहाँ पे आप फ्लैट नंबर या अपना होम नंबर वो डाल देंगे। फिर यहाँ पे रोड नेम डालेंगे दोस्तों आप, या रोड नंबर जो भी होगा वो आप यहाँ पे डाल देंगे। यहाँ पे आप लैंडमार्क डालेंगे, जैसे कि मैं डाल देता हूँ लैंडमार्क। इसके बाद यहाँ पे आप अपनी स्टेट डालेंगे, जो भी आपकी स्टेट होगी वो आप यहाँ पे डाल देंगे। ये हमारी स्टेट आ गई, हमने यहाँ पे डाल दी है। इसके बाद आप यहाँ पे सिटी डालेंगे, जो आपकी सिटी होगी दोस्तों वह सिटी आप यहाँ पे डाल देंगे। ये हमारी सिटी आ गई, हमने यहाँ पे डाल दी है। फिर आप यहाँ पे अपना पिन कोड डालेंगे, जो भी आपके एरिया का पिन कोड होगा वो पिन कोड आप यहाँ पे डाल देंगे। फिर ये थोड़ा वेरीफाई करेगा, ये हमारा वेरीफाई हो चुका है, हमारी कंट्री यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ गई है। इसके बाद हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों अब ये आ गया यहाँ पे ऑक्यूपेशन डिटेल पे आपको एक, एक कोई एक सिलेक्ट करना है, जैसे housewife, others, politician, retired, salaried, self employed, self employed professional, student. तो मैं यहाँ पे दोस्तों स्टूडेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। स्टूडेंट सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप सोर्स ऑफ फंड सेलेक्ट करेंगे, agriculture, business income, investment income, others या सैलरी। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं दोस्तों बिजनेस इनकम।
तो फिर दोस्तों आप यहाँ डालेंगे ग्रॉस एनुअल इनकम कितनी है दोस्तों, यानी कि एनुअल इनकम आपकी कितनी है वो आप यहाँ पे डाल देंगे। जितने भी दोस्तों आपकी होगी आप यहाँ पे डाल देंगे। जैसे कि मैं एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे वन लाख अभी डाल देता हूँ दोस्तों। तो उसके बाद हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अपलोड डॉक्यूमेंट यहाँ पे अभी मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे आएगा Aadhaar to be accepted as only ID proof, ID and address proof. अगर आप दोनों के लिए प्रूफ करना चाहते हैं तो आप नीचे वाले पे क्लिक कर देंगे, ओनली आईडी के लिए करना चाहते हैं तो ऊपर वाले पे। तो मैं यहाँ पे आईडी और एड्रेस दोनों करना चाहता हूँ तो इसलिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम प्रोसीड पर क्लिक कर देते हैं। अभी ये थोड़ा वेट लोड हो रहा है दोस्तों, अभी वेट करेंगे थोड़ा। अब यहाँ पे दोस्तों हमें देनी है नॉमिनी डिटेल, जो हमें नॉमिनी बनाना है किसी को, तो हम यहाँ पे नॉमिनी डिटेल दे देंगे। जैसे कि मैं नॉमिनी डिटेल में यहाँ पे नेम डाल देता हूँ दोस्तों, ये नेम मैंने डाल दिया। इसके बाद हम रिलेशन सेलेक्ट करेंगे दोस्तों। ये जैसे कि ये मेरा ब्रदर है तो मैं यहाँ पे ब्रदर डाल देता हूँ। इसके बाद हम इसकी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे दोस्तों, जो भी इसकी डेट ऑफ बर्थ होगी वो हम यहाँ पे, जो भी आपके मतलब आपके भाई या बहन आप जिसके भी डालेंगे दोस्तों उसकी डेट ऑफ बर्थ आप डाल देंगे। यहाँ पे है दोस्तों मंथ है एट, ये हम यहाँ पे डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे ईयर डालेंगे, ये ईयर अब हमारा ये हो गया है दोस्तों, हमारी डेट ऑफ बर्थ कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ पे दोस्तों पूछ रहा है please tick if same as primary applicant mailing address, यानी कि जो नॉमिनी दोस्तों मेरा मतलब ये मेरा ब्रदर है तो इसका एड्रेस मेरे से सेम है दोस्तों, तो इसलिए मैं इस पर टिक पर क्लिक कर दूंगा। जो एड्रेस हमने फिल किया है पीछे वो हमारा ऑटोमेटिकली यहाँ पे जनरेट हो जाएगा और वह सारा यहाँ पे आ गया है। अपॉइंटी नेम दोस्तों यहाँ पे आपको अपॉइंटी नेम डालना है, जैसे कि मैं यहाँ पे अपना नेम डाल देता हूँ। इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे दोस्तों डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे। अपॉइंटी नेम में शायद हमें दोस्तों दूसरा नेम डालना है किसी और का, हम यहाँ पे किसी और का नेम डाल देंगे। नीचे दोस्तों हम यहाँ पे डालेंगे अपॉइंटी नेम। अपॉइंटी नेम में दोस्तों हम यहाँ पे अपना किसी अपने भाई या बहन किसी एक का नाम डाल देंगे। यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब हम यहाँ पे उसकी डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे दोस्तों, जो भी उसकी डेट ऑफ बर्थ होगी वो हम यहाँ पे डाल देंगे। ये डेट ऑफ बर्थ डाल डालने के बाद दोस्तों हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों जो हमारा, अब मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, मैंने डेट ऑफ बर्थ इसलिए कम डाली है ताकि मैं आपको ये एरर भी दिखा सकूँ। तो यहाँ पे जो हमारे दोस्तों ये आई है, ये हमारी कम बता रहा है एज, यानी कि एटीन से, यानी कि हमें जो यहाँ पे डालनी है वो एटीन से अबव डालनी है। तो हम यहाँ पे दूसरा चेंज कर देते हैं, हम यहाँ पे दूसरा नेम डाल देते हैं, जैसे कि अब हमने यहाँ पे दूसरा नेम चेंज कर दिया दोस्तों, हम इनकी डेट ऑफ बर्थ चेंज कर दें, इनकी डेट ऑफ बर्थ अलग है तो इसलिए हम डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे, ये 18 से अबव है तो हम यहाँ पे इनकी डाल देते हैं डेट ऑफ बर्थ। अब यहाँ पे इनका ईयर सेलेक्ट करेंगे हम, ये हमने कंप्लीट डाल दिया। इसके बाद हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब हमारे दोस्तों यह आ गया हमारा यहाँ पे एक्सटेंडेड के वाई सी। के वाई सी के लिए हमें यहाँ बोल रहा है तो हम यहाँ पे स्टेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे। हमारी जो स्टेट है वो हम यहाँ पे डाल देंगे दोस्तों, जैसे कि हमारी स्टेट है हमने यहाँ पे डाल दिया है। फिर ऑफ सिटी ऑफ बर्थ पूछ रहा है आपसे, हम यहाँ पे सिटी डाल देंगे अपनी, ये हमने सिटी यहाँ पे डाल दी है दोस्तों। अब ये नीचे आ जाते हैं, हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं टैक्स एड्रेस स्टेटस। यहाँ पे हम दोस्तों ये हमें तीन ऑप्शन मिलते हैं, please tick if your address for tax purpose is other than residential address. तो हम यहाँ पे ये सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब ये हमारा यहाँ पे थोड़ा वेट होगा दोस्तों, हम वेट करते हैं। अब आप स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, congratulation Tanveer Alam, your request for opening a basic saving bank deposit account has been submitted successfully. What next? Our representative will call you shortly to schedule a time to take your signature of the form and pick up the necessary document to process your application. ये दोस्तों यहाँ पे हमें बता दिया कि हमें जो रिप्रेजेंटेटिव है बैंक के वो हमें कॉल करेंगे, हमें बुलाया जाएगा बैंक में ताकि हमारे फॉर्म पे साइन किया जा सके और हमारी केवाईसी कंप्लीट की जा सके। ये हमारा यहाँ पे एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर है दोस्तों, आप इसे नोट कर लेंगे या फिर आप इसकी कोई एक पिक ले लेंगे। अकाउंट टाइप आप यहाँ पे देख सकते हैं, सिलेक्टेड ब्रांच डिटेल, यहाँ पे ब्रांच नेम यहाँ पे हमारा आ चुका है दोस्तों। इसके बाद हम नीचे करेंगे you may walk into your selected branch to complete the process, यहाँ पे आ गया दोस्तों। You can track your application status using the mobile number you have provide us in the application, click here to track the status of your application. दोस्तों जो आपकी एप्लीकेशन है आप उसे यहाँ पे ट्रैक भी कर सकते हैं दोस्तों। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, मैं, मैं अपने यहाँ पे एक बार इसकी पिक ले लेता हूँ दोस्तों, जो मैंने यहाँ पे ये मेरा स्क्रीन पे शो हो रहा है, मैं भी अभी यहाँ पे इसकी एक पिक ले लेता हूँ।
दोस्तों आप इसी तरह से अपना HDFC bank account में घर बैठे सिर्फ ज़्यादा नहीं दोस्तों पाँच मिनट में आप अपना अकाउंट ओपन कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, इसी तरह से आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और आपको दोस्तों इसमें एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड, आप कुछ भी अपना जो है चेकबुक वगैरह ले सकते हैं दोस्तों, आपको इसमें सब मिल जाएगा। दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो कि आप अपना HDFC bank me online account कैसे ओपन करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ bell icon को प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद दोस्तों।